स्थिति है कि एक जीवन का एक अध्याय खत्म होकर दूसरा अध्याय चालू होने का एक प्रक्रिया चल रही है, ये है कि नहीं है?
हाँ जी, हाँ जी।
है ना?
जी।
हाँ
तो ये आपका 2009 तक ये आपका खत्म होगा और आपका ये समझ लीजिए अगला साल है वो काफी कष्ट का है, धीरज से निकाल लीजिए और उसका जो अगले साल है वो ठीक है, मगर अगला साल जो है दिसंबर के बाद उसमें आपको काफी परेशानियां और कठिनाइयां उठाना पड़ेंगी, तो अपना धीरज रखिए, उस समय को आप ध्यान से निकाल लीजिए। मतलब astrology का मतलब यही है कि मैं अच्छी अच्छी बातें बताऊं उससे कोई फायदा नहीं है, तो ये चीज भी है, इसको आप धीरज से निकाल लीजिए। अगला साल जो है काफी कष्टदायक है, इस साल से बहुत ज्यादा कष्टदायक है। अब किस तरह वो कष्ट आएगा वो मैं आपको मतलब इतना तो हम लोग चर्चा नहीं कर सकते, मगर इस चीज का आप थोड़ा ध्यान रखें।
एक करियर के बारे में आपका मार्गदर्शन चाहते थे कि क्या काम
करियर अगला साल बहुत खराब है, बहुत कष्ट होंगे, मगर धीरज से धारण कर लें।
जी।
अगले साल के अंत तक 9 जून 2009 जुलाई 2009 के बाद कुछ एक छोटा सा काम या नौकरी मिलेगी और फिर उससे आगे बढ़ेंगे। 2010 से ही समय अच्छा, अगला साल काफी कष्टदायक है। क्या स्थिति है आपकी इस समय?
धर्मेंद्र जी, आप सुन रहे हैं डॉक्टर साहब को?
हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी, सुन रहे
आप
ठीक है ना?
हैं।
तो आप थोड़ा इसका करिए और
और कुछ आप पूछना चाहते हैं?
हाँ, तो ये मार्केट से संबंधित मैं जो है कुछ जानकारी लेना चाहता हूँ कि अगर मार्केट में मैं पैसा लगाऊं इस समय तो क्या कोई फायदा होगा या नहीं होगा?
अभी कोई पैसा मत लगाइए, अभी आप कोई पैसा मत लगाइए, क्योंकि आपका समय अभी अगला साल अच्छा नहीं है।
धर्मेंद्र जी, थोड़ा सा नाजुक वक्त है आपके लिए, तो अभी डॉक्टर साहब कहते हैं कि अभी आप पैसा निवेश मत करें, उसी में आपको फायदा होगा और थोड़ा सा सतर्क।
और आपका सबसे बड़ा उपाय, आप अपनी माता की सेवा करिए,
धर्मेंद्र जी, आपके लिए एक परामर्श ये भी है कि आप अपनी माता जी की सेवा कीजिए, उससे आपको लाभ होगा। आपका जो, जो आपका चार्ट है, जो आपकी कुंडली है, उसमें कुछ ऐसे संकेत हैं और उससे आपको लाभ प्राप्ति के योग भी बन रहे हैं। हमारी बहुत बहुत शुभकामनाएं आपके लिए। डॉक्टर साहब, जब हम किसी कारोबार में ऊंचाई या उसके नीचे जाने की बात करते हैं तो उसमें किसी साधारण व्यक्ति अगर कोई देखना चाहे कि जैसे हम शेयर बाजार की बात कर रहे हैं या जो शेयर में पैसा निवेश करते हैं लोग, क्षणिक रूप से करते हैं, एक तरह सट्टे के रूप में करते हैं, तो किस तरह के लोगों को, किस लग्न के लोगों को कभी नहीं करना चाहिए?
ऐसा कुछ नहीं। मगर अभी आप जितने लोग, हमने पूछा कि हम लोग शेयर बाजार, जितने लोग अब फोन कर रहे हैं, अब मैं तो मतलब मेरा तो ज्यादा रिसर्च का है, जितने लोग फोन करके सबके पांचवें घर में शनि है, राहु है, गुरु है, तो पांचवा घर का जिनका संबंध बहुत ज्यादा हो जाता है स्पेक्यूलेशन के साथ, वो लोग शेयर बाजार में करते हैं, कमाते भी हैं, खोते भी हैं।
जी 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 जी
तो पांचवें घर से, मगर किसी अमुक लग्न का कहना कि उसको शेयर बाजार में करना चाहिए नहीं करना चाहिए वो नहीं, मगर हाँ ये है कि मतलब जो
जी जी जी
कोई लग्न से हम ये गलत हो सकता है।
हाँ, जो ग्रहों की स्थिति उस पर डिपेंड करता है। जी, आप अपने जीवन में, अपनी जिंदगी में, कारोबार के क्षेत्र में कितने कामयाब या नाकामयाब हो सकते हैं, आप इस बाजार की मंदी के दौर में किस प्रकार उबर सकते हैं, आपकी जिंदगी में पैसे की आमद किस तरह से हो सकती है, यही है आज का हमारा विषय। हमारे साथ है ज्योतिष विज्ञान के विद्वान Dr. Shanker Adawal. आप अपने प्रश्न उनसे पूछ सकते हैं, हमारे स्टूडियो के नंबर से आप जानते ही हैं, हमें एसएमएस भी कर सकते हैं। अपने मोबाइल में टाइप कीजिए नाड़ी, दीजिए स्पेस, जन्म की तिथि, जन्म का समय, जन्म का स्थान, आपका सवाल, आपका नाम, शहर का नाम, हमें अभी भेजिए 57575 पर। हम मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत। आप देख रहे हैं bhrigu nadi Jyotish. हमारे साथ हैं ज्योतिष विज्ञान के विद्वान Dr. Shanker Adawal. आपके प्रश्नों का इस कार्यक्रम में स्वागत है। आप हमारे नंबर से जानते ही हैं, आप एसएमएस के माध्यम से भी इस कार्यक्रम का हिस्सा बन सकते हैं। अपने मोबाइल में टाइप कीजिए नाड़ी, दीजिए स्पेस, जन्म की तिथि, जन्म का समय, जन्म का स्थान, आपका नाम, आपका प्रश्न, आपके शहर का नाम, हमें अभी भेजिए 57575 पर। ब्रेक पर जाते समय हमारे साथ एक दर्शक जुड़ी थी शिल्पी, नोएडा से, उनको शामिल करते हैं। हेलो शिल्पी जी, स्वागत है आपका bhrigu nadi Jyotish में।
जी थैंक यू सो मच. नमस्कार पंडित जी।
जी नमस्कार कर रही हैं आप।
हाँ नमस्कार, हाँ बोलिए अपना आप बताइए आप।
जी, अपने जन्म की तिथि, जन्म का समय और जन्म का स्थान बताइए शिल्पी जी।
जी ये है 8 फरवरी 1974।
5 फरवरी, 8 फरवरी, ओके, एट्थ ऑफ फेब 1984, 74, 1974, 8 फरवरी 1974।
8 74। हाँ, सुबह
समय बताइए।
एक
सुबह सुबह 3:45 AM,
8 फरवरी 1974, 3:45 AM, Birth place Farrukhabad, उत्तर प्रदेश।
Farrukhabad. जी, यूपी।
फर्रुखाबाद उत्तर प्रदेश में जन्म हुआ है शिल्पी का। 8 फरवरी 1974, तीन बजकर पैंतालीस मिनट तड़के प्रातः एएम, फर्रुखाबाद उत्तर प्रदेश में जन्म हुआ है। क्या प्रश्न है शिल्पी आपका?
जी मेरा क्वेश्चन ये है कि मैरिज से रिगार्डिंग पूछना है मुझे अपनी।
एक मिनट, एक मिनट, ठहर, ठहर।
जी, इनकी डिटेल आप लिख लीजिए।
हाँ, 1974 345।
8 फरवरी उन्नीस सौ, हाँ जी, 3:45 एएम, फर्रुखाबाद।
अब आपकी दो चीजें भाई, आपके हॉरोस्कोप में दो चीजों में आपको थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा, एक तो मैरिज और एक कुटुंब। ये दो चीज आप थोड़े से धैर्य रखिए इन चीजों में। आप बताइए क्या प्रश्न है आपका?
क्वेश्चन ये है कि मेरी किसी के साथ मैं लाइक करती थी जिनको, तो बहुत अच्छा स्वीट रिलेशन था, बट अभी वो मुझसे बात नहीं कर रहे। तो
नहीं, आपका देखिए, since since we are on a TV programme, आपका रिलेशनशिप तो आप इधर अभी इस समय आप बहुत ही ज-, मतलब बहुत ही ज्यादा मेंटल टेंशन से गुजर रही हैं, एक्यूट मेंटल टेंशन, और जो आपका रिलेशनशिप है that will come to an end.
आपने पहले ही कह दी बाबा।
वो उसको मेरे को दिख नहीं रहा कि वो आगे बढ़ेगा। और अगला साल जो है आपका कष्टपूर्ण है, बल्कि आपके जो कुटुंब है उनके साथ भी आपके थोड़े थोड़ी सी वाद विवाद या थोड़ा सा मनमुटाव रहेगा, इसको निकालिए। और उसके अगले साल मतलब 2008 9 2010 में फिर आपका शादी का योग बनेगा। शादी करते वक्त आप जरा ध्यान से शादी करिएगा, यू आर वेरी इमोशनल, और आप थोड़ा अपना ध्यान रखिए। आप समझ गए ना मैं क्या कह रहा हूं?
शिल्पी जी, आप डॉक्टर साहब की बात सुन रही हैं, आप सहमत हैं उनकी बात से?
बिल्कुल बिल्कुल ठीक है।
जी जी हाँ।
जी, वो कहती हैं कि आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं।
नहीं नहीं वो तो ठीक है।
कोई और इनको कोई उपाय आप बताना चाहेंगे, किसी तरह का कोई रत्न, कोई पूजा पाठ, कोई कुछ करना?
इनका देखिए कार्मिक है कि एक आदमी के साथ इनके कुछ फ्रेंडशिप होगी और चलेगा, खत्म होगा, वो आगे नहीं बढ़ सकता।
जी,
ये पिछले जन्म का समझिए था, वो खत्म हो गया, जरूरी था।
हम्म, हम्म।
और 2010 में फिर से आपका मतलब
एक नए संबंध की तरफ जाएंगी, वैवाहिक संबंध स्थापित हो सकते।
संबंध की तरफ जाएंगे। हाँ हाँ।
जी जी जी,
और विवाह आप देखिए, आप कोशिश करिए कि आप विवाह करिए। ये भी हो सकता है कि आप आपका मन इतना उचाट हो जाए कि आप विवाह ना ही करिए। तो ये चीज अपने आप प्लीज वर्क ऑन इट. आप समझ रही है मैं क्या कह रहा हूं?
जी जी जी।
ठीक है ना? Okay, thank you.
Okay, thank you Shilpi, आपने हमें फोन किया। और जिंदगी है तो उसके बहुत सारे रंग हैं और इन्हीं रंगों में हम अपनी जिंदगी को बिताते हैं। ज्योतिष विज्ञान हमें एक मार्गदर्शक की तरह हमारी हमारी जिंदगी में भूमिका अदा करता है और हमें बताता है कि हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, किस तरह से हम अपनी जिंदगी को संवार सकते हैं। आप भी अपनी जिंदगी को संवार सकते हैं। जिंदगी के उतार चढ़ाव के बारे में, आपके कारोबार के उतार चढ़ाव के बारे में आपके सभी सवालों का इस मंच पर स्वागत है। हमें कीजिए एसएमएस, अपने मोबाइल में टाइप कीजिए नाड़ी एनएडीआई, दीजिए स्पेस, जन्म की तिथि, जन्म का समय, जन्म का स्थान, आपका सवाल, आपका नाम, शहर का नाम अभी भेजिए 57575 पर। एक प्रश्न हमें मिला है डॉक्टर साहब, ये आया है आ, हमारे पास नेपाल से और इनका नाम है, नाम इन्होंने लिखा है अविनाश पांडे, अविनाश पांडे नाम है। लास्ट डिजिट है 4764, जन्म की तिथि है फोर्थ ऑफ सोलह ऑफ सोलह अप्रैल, सोलह अप्रैल 1990, सोलह अप्रैल 1990। और कहते हैं कि मुझे अच्छी नौकरी कब मिल सकती है, क्या मैं कोई बारह बजे, बारह बारह थर्टी, twelve thirty PM, twelve thirty PM, Kathmandu में जन्म हुआ है, नेपाल में, सोलह अप्रैल 1990, बारह बजकर तीस मिनट, काठमांडू।
Time time क्या? सुबह के
नाम है अविनाश पांडे। नेपाल से हम एसएमएस करते हैं। ये पूछते हैं कि मैं अपना कारोबार करूं उसमें कामयाब हो सकता हूं या मैं कहीं नौकरी करूं, दोनों में आपका मार्गदर्शन चाहते हैं।
अपना
कारोबार करें कोई छोटी मोटी पूंजी लगाकर, या कहीं पर नौकरी मेरे ख्याल से करते हैं तो कहते हैं कि मैं नौकरी, अच्छी नौकरी कब मिलेगी, यानी कि नौकरी तो करें।
हॉरोस्कोप, ये हॉरोस्कोप नौकरी की, बिजनेस की नहीं है हॉरोस्कोप, बिजनेस की नौकरी हॉरोस्कोप नहीं है।
जी
ये नौकरी करें और इनका जो समय है 2009 एंड के बाद इनका समय अच्छा है, बल्कि इनका अगला साल काफी अच्छा है नौकरी के लिए।
जी।
अगले साल कुछ अच्छी नौकरी परिवर्तन हो सकता है और 2010 के बाद दो ढाई साल इनका समय अच्छा है, अभी ऊपर बढ़ेंगे और अपने आप को स्टेबल कर लेंगे। अगर आप सुन रहे हैं तो ये आप निश्चय ये होगा आपके साथ।
जी अविनाश जी, आपके लिए बताया गया कि किस प्रकार आने वाला वक्त आपके लिए बेहतर हो सकता है। हमारी बहुत बहुत शुभकामनाएं आपके लिए। एक और एसएमएस हमें भी मिला है, नाम है राजेश, हिमाचल प्रदेश से हमें एसएमएस भेजा है। जन्मतिथि है थर्टीन ऑफ मई 1962, तेरह मई उन्नीस सौ बासठ, सात बजकर तीस मिनट प्रातःकाल, थर्टीन ऑफ मई 1962, सात बजकर तीस मिनट सुबह के, शिमला हिमाचल प्रदेश में इनका जन्म हुआ है। ये कहते हैं कि मैं एक फ्लैट मैंने खरीदा था 2004 में और उसके लिए एक लोन मैंने लिया था, और लेकिन मुझे उसमें दिक्कत आ रही है लोन को चुकता करने में भी, और गवर्नमेंट का जो मैं जॉब करता हूं उसमें भी मेरे को समस्या आ रही है। ये कि सरकारी सेवा में है और इनका नाम है राजेश, हिमाचल प्रदेश से ही इन्होंने एसएमएस भेजा है। इनके मोबाइल का लास्ट डिजिट है 1770। ये कहते हैं कि।